Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं क्वेश्चन डॉक्यूमेंट्स के फिफ्टी नाइन्थ पार्ट पर, जहां पर हम जानने वाले हैं सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट्स के बारे में। सो, बहुत ही डिटेल में हर एक चीज़ को समझने वाले हैं, तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें कि सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट का बेसिकली सिंपल सा मतलब क्या होता है, So it refers to documents that incorporate specific elements intended to make them more difficult to counterfeit, falsify, alter or otherwise tamper with. So basically कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स जिनमें कुछ ऐसी चीज़ों को इंक्लूड किया जाता है, इनकॉर्पोरेट किया जाता है, जिससे कि उन डॉक्यूमेंट्स की काउंटरफीटिंग कोई ना कर पाए, कोई भी उन डॉक्यूमेंट को फोर्ज ना कर पाए। ठीक है, अगर हम इसके कुछ एग्जाम्पल्स की बात करें तो जो आपके करेंसी नोट्स होते हैं वो भी एक तरह का आपका सिक्योरिटी पेपर उसमें यूज़ करा जाता है और उसको फोर्ज करना, उसको काउंटरफीट करना, उसको ऑल्टर करना बहुत ही ज़्यादा पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं होता है। ठीक है, अब इसमें अगर हम बात करें कि ऐसे कौन से स्पेसिफिक चीज़ों को यूज़ करा जाता है, कौन से स्पेसिफिक एलिमेंट्स को यूज़ करा जाता है, सो स्पेसिफिक सबस्ट्रेट्स की बात करें तो यहाँ पर पेपर या फिर कुछ ऐसे पॉलीमर्स का यूज़ करा जाता है जिसकी वजह से वो पेपर आपका सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट कहलाता है। कुछ ऐसी प्रिंटिंग टेक्निक्स का यूज़ करा जाता है, for example offset and intaglio printing. कुछ पर्टिकुलर इंक का यूज़ करा जाता है, कुछ जैसे कि आपकी ऑप्टिकल वेरिएबल इंक होती है, फ्यूजिटिव इंक होती हैं। तो ये सारी कुछ चीज़ें रहती हैं जिसकी वजह से किसी भी डॉक्यूमेंट को आप सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट बना सकते हैं और ये सारी चीज़ों का यूज़ आपके जो करेंसी रहती है, जो करेंसी नोट रहता है, उसमें यूज़ करा जाता है। यहाँ पर मोस्ट कॉमनली जो आपका सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट रहता है वो आपका ट्रैवल और जो आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल पासपोर्ट्स है या फिर आपके जो नेशनल आईडी कार्ड्स होते हैं, मनी हो गया या बैंक नोट हो गया, तो ये सारी जगह पर आपके सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट्स को देखने को मिलते हैं। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं यहाँ पर इसके कुछ और इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स की। सो बेसिकली जो आपके इस तरह के डॉक्यूमेंट्स होते हैं, they are linked to several illegal activities such as identity crimes और identity related crimes. So basically जो सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट्स होते हैं ये आपके दो तरह की कैटेगरी रहती हैं जहाँ पर इलीगल एक्टिविटीज़ में इसका यूज़ जनरली देखने को मिलता है। इसमें पहले अगर हम बात करें आइडेंटिटी क्राइम्स की, तो जहाँ पर कोई भी इंडिविजुअल किसी दूसरे इंडिविजुअल की आइडेंटिटी को थेफ्ट कर लेता है, आइडेंटिटी की चोरी कर लेता है, उसकी फोर्जरी करता है किसी भी आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट की, तो वहाँ पर आपके जो क्राइम्स होते हैं वो आपकी आइडेंटिटी क्राइम्स में इंक्लूड करा जाता है।
आइडेंटिटी रिलेटेड क्राइम्स की बात करें तो कुछ तरह के फॉर्म्स होते हैं of illegal translational activities in which security documents और bank notes are misused for criminal purpose. तो कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स होते हैं, कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं जहाँ पर बैंक नोट या फिर सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट का मिसयूज़ करा जाता है क्रिमिनल purpose से। तो ये जो चीज़ें रहती हैं ये आपका आइडेंटिटी रिलेटेड क्राइम्स कहलाते हैं, ठीक है। तो बेसिकली सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट्स किस तरह के डॉक्यूमेंट्स हुए, आपका बैंक नोट हो गया, पासपोर्ट हो गया, नेशनल आईडी कार्ड्स हो गए। तो यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट, यहाँ पर जो पेपर यूज़ करा जाता है वो आपका सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट होता है। अब वो सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट क्यों कहा जाता है? क्योंकि उसमें कुछ इस तरह के स्पेसिफिक एलिमेंट्स का यूज़ करा जाता है, कुछ आपके डिफरेंट प्रिंटिंग टेक्निक्स का यूज़ करा जाता है, कुछ अलग-अलग टाइप की इंक का यूज़ करा जाता है, या फिर जो जब जिस टाइम पर पेपर बन रहा होता है उस टाइम पर कुछ ऐसा वाटर मार्क या फिर पेपर की मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पर उसका जो कॉम्पोजिशन होता है उसमें कुछ ऐसी चीज़ों को डाला जाता है जिसकी वजह से वो डॉक्यूमेंट आपका सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट कहलाता है, ठीक है। आगे मूव करते हैं और यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इसके, जैसे अगर हम एग्जामिनेशन वगैरह करना है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। तो यहाँ पर एग्जामिनेशन अगर आपको करना है, बाई चांस कोई आपके पास ऐसा केस आया है, कोई फोर्ज डॉक्यूमेंट का केस है, तो उस कंडीशन में आपको चेक करना पड़ेगा कि जो डॉक्यूमेंट है वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है या नहीं है। तो उसके लिए आपको एक तो फिजिकल मैचिंग करनी पड़ेगी। उसके अलावा यहाँ पर आपको जो कॉम्पोजिशन होता है पेपर का वो आप करेंगे, बर्निंग टेस्ट करेंगे, ऐश टेस्टिंग करेंगे, केमिकल टेस्टिंग करेंगे, ये सारे आपको टेस्ट वहाँ पर परफॉर्म करने होते हैं। उसके अलावा अगर कुछ वहाँ पर फ्लोरोसेंट डाई वगैरह अवेलेबल है पेपर में तो वहाँ पर आपको वो फ्लोरोसेंस का भी चेक करना पड़ेगा, क्वेश्चन और स्टैंडर्ड सैम्पल को प्रॉपर आपको कंपेयर करना पड़ेगा। तो ये सारे कुछ इसके बेसिक से एग्जामिनेशन वगैरह रहते हैं। उसके अलावा कुछ और इम्पॉर्टेंट से पॉइंट्स की बात करें, so in fact fraudulent documents are integral prerequisites for the smuggling of migrants, trafficking in persons, mobility of terrorist, facilitation of the smuggling of drugs, weapons and other goods and to commit cross border crimes of all types. So basically जो आपके सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट होते हैं उनका जो जनरली यूज़ करा जाता है, जो अब स्मगलिंग होती है माइग्रेंट्स की या फिर जो ट्रैफिकिंग होती है इंडिविजुअल्स की, पर्सनस की। ट्रैफिकिंग का मतलब होता है कि उनको, अ, कहीं से इकट्ठा करके फिर उनको ट्रांसपोर्ट इंपोर्ट करना, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी ट्रैफिकिंग कहलाती है। मोबिलिटी ऑफ टेररिस्ट मतलब जो टेररिस्ट होते हैं उनका एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र करना, उनको एक जगह से दूसरी जगह पर भेजना, ये सारी चीज़ें हैं। स्मगलिंग करना ड्रग्स की, वेपन्स को इधर उधर भेजना, क्रॉस बॉर्डर जो क्राइम्स होते हैं वो सब कुछ करना, तो उन सारे केसेस में आपके सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट्स का यूज़ सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। क्योंकि यहाँ पर जब अपनी लोकेशन को चेंज करते हैं, माइग्रेंट को ज़्यादा भेजा जाता है, तो उस कंडीशन में जो उनका आईडी कार्ड्स वगैरह रहते हैं तो उसकी रिक्वायरमेंट रहती है, और जितने भी आईडी कार्ड्स रहते हैं, पासपोर्ट्स रहते हैं, वहाँ पर आपका सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट का यूज़ करा जाता है।
उसके अलावा enhancement of security document examination capacities is essential to prevent and combat identity and identity related crimes. So जो सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनको और ज़्यादा इन्हांस करना, उसके एग्जामिनेशन की कैपेसिटी को और इन्हांस करना, उससे आप इस तरह के क्राइम्स को जो आपके यहाँ पर जितने भी क्राइम्स लिखे हैं, आइडेंटिटी रिलेटेड क्राइम्स और आइडेंटिटी थेफ्ट क्राइम्स, तो इस तरह के जो क्राइम्स होते हैं इनको रोकने के लिए आपको सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट का इन्हांसमेंट करना, उनका एग्जामिनेशन का इन्हांसमेंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये सारे कुछ आपके इंपॉर्टेंट से पॉइंट्स है सिक्योरिटी डॉक्यूमेंट्स से रिलेटेड। उम्मीद करती हूँ आपको यहाँ तक चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी, बट फिर भी कोई डाउट आ जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट हम कुछ और इंपॉर्टेंट सा कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि आपका वेंसडे को आ जाएगा। अभी बहुत टाइम से वीडियोस नहीं आ पा रहे थे, कुछ इश्यूज थे इस वजह से, बट अभी सब कुछ ठीक है, तो अब आपकी वीडियोस कंटिन्यूअस चलते रहेंगे। और दूसरी चीज़, आपका एग्जाम आने वाला है तो उस तब, उस पर्पज़ से भी कुछ मैं करने वाली हूँ, तो देखते हैं कैसे कैसे क्या क्या होगा। एनीवेज, यहाँ पर आपका ये वाला वीडियो कंप्लीट हो चुका है। डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, उसका रिप्लाई आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। उसके अलावा हमारे टेलीग्राम पर ज़रूर से जुड़ जाएगा। यहाँ पर आपका लास्ट में आप देख सकते हैं, ये आपका लिंक लिखा हुआ है at the rate savvy forensics. उसके अलावा ये हमारी वेबसाइट है और अगर आपको कुछ क्वेरी वगैरह कोई क्वेश्चन है तो यहाँ पर हमारा वेबसाइट लिखी हुई, ईमेल आईडी लिखी हुई है, यहाँ से आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, सो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट से चीज़ें थी। उम्मीद करती हूँ सबको समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुँच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for watching me here.